हेलो गाइज, वेलकम बैक, स्वागत है आप सभी का। गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर वालों का practical examination के जो क्वेश्चन होते हैं वो कैसे पूछे जाते हैं, किस तरीके से पूछे जाते हैं, जो कि आपको practical exam में कॉपी में लिखना है। ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा बदलाव हुआ है क्योंकि एन ई पी बेस पर जो सिलेबस का पैटर्न बदल चुका है, जो चेंज हुआ है, उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन भी थोड़ा से अलग टाइप के पूछे जाएंगे। ठीक है, अब किस तरीके से, क्या तरीका है क्वेश्चन पूछने का, वही तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। ठीक है, जो पहले क्वेश्चन पैटर्न पूछे जाते थे वो अब यहाँ पर थोड़ा सा बदलाव कर दिया गया है, क्योंकि बहुत सारे सिलेबस यहाँ पे अलग से ऐड हो गए हैं और प्रैक्टिकल अब आपके अलग से, यानी 100 नंबर के प्रैक्टिकल और 100 नंबर में आपकी थ्योरी कर दी गई है। इसलिए प्रैक्टिकल पहले 50 नंबर का होता था, अब वही 100 नंबर का हो चुका है, यानी 100 नंबर में आपके प्रैक्टिकल होने हैं। उसमें भी ये ध्यान देने वाली बात है कि 75 नंबर एक्सटर्नल होगा और 25 नंबर एक्सटर्नल होगा, इंटरनल होगा, और ये 75 नंबर क्या होगा, एक्सटर्नल होगा। इसलिए यहाँ पर ध्यान देना है कि अब कौन सा क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, इसी चीज़ को तो आपको फोकस करना है। तो आइए हम देखते हैं हर यूनिट से। एक चीज़ और आपको ध्यान देना है कि जो सिलेबस है प्रैक्टिकल का फर्स्ट सेमेस्टर वालों का, उसमें बताया गया है कि हर एक यूनिट से, यानी टोटल 8 यूनिट दी गई हैं, बताया गया उसमें कि हर यूनिट से केवल और केवल 3 टॉपिक पर ही आप प्रैक्टिकल में क्वेश्चन दे सकते हैं। किसी 3 में से कोई एक आप दे दीजिए, लेकिन चूज आपको 3 ही करना है, जो कि आपके महाविद्यालय में फैसिलिटी हो, उस बेसिस पर आप उसमें से चूज कर लीजिए। तो हमारे यहाँ क्या अवेलेबल है, किस तरीके से हम आप क्वेश्चन यहाँ पर बनाएंगे और देंगे, वो उस तरीके से एक तरीका हम बता रहे हैं केवल। ठीक है, कोई ये क्लियर अभी नहीं है, इस तरीके से दिया जा सकता है क्वेश्चन, उसकी जानकारी मैं दे रहा हूँ। और ऐसे ही आते हैं प्रश्न। तो पहला क्वेश्चन होगा जो गाइज, पहला जो क्वेश्चन होगा, कमेंट वन लेबोरेटरी इंस्ट्रूमेंट, कोई एक लेबोरेटरी इंस्ट्रूमेंट पर क्या करना है, कमेंट लिखना है। अब लेबोरेटरी इंस्ट्रूमेंट आपके यहाँ क्या-क्या मौजूद है वो आपके महाविद्यालय और आपके यहाँ अवेलेबल फैसिलिटी के ऊपर है। ठीक है, माइक्रोस्कोप तो जनरली हर महाविद्यालय में होता है, तो आप माइक्रोस्कोप का पहला क्वेश्चन दे सकते हैं, जिससे कि छात्र छात्राओं को आसानी हो सके उस पर कमेंट करने की या कमेंट लिखने की। ठीक है, या फिर सेंट्रीफ्यूज होगा, हमारे पास तो सेंट्रीफ्यूज भी अवेलेबल है, इसलिए सेंट्रीफ्यूज भी दिया जा सकता है, पीएच मीटर भी है, कोई भी दिया जा सकता है, और प्रैक्टिकल भी कराया गया है, है ना। तो बहुत इजी होगा इसमें से, और 10 नंबर इसके आपको मिल जाएंगे, यानी आप केवल कमेंट लिखेंगे छात्र छात्राओं के लिए। ये बेस हम बता रहे हैं कि उनके लिए बहुत इजी होगा। कोई एक आप तैयार कर लीजिए, उनमें से किसी कोई भी दिया जा सकता है, आप कमेंट कर सकते हैं उस पर। ठीक है, आपको 10 नंबर मिल जाएगा, समझ रहे हैं।
और शायद आप लोग फाइल में भी बनाए होंगे, तो इसलिए कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए। ठीक है गाइज, नेक्स्ट अगला जो होगा, to perform the isolation of bacteria, to perform next unit से, यानी सेकेंड यूनिट से है ये, तो सेकेंड यूनिट से हमने तीन टॉपिक सेलेक्ट किए हैं, तीन में से किसी पर भी क्वेश्चन दिया जा सकता है। तो यहाँ पर एक हम लिख करके आपको यहाँ पर बता दे रहे हैं, इसलिए बैक्टीरिया कैसे आइसोलेट किया जाता है वो होगा। ठीक है, ये भी दस नंबर का होगा, आइसोलेट करके आप दिखाएंगे, दस नंबर आपको मिल जाएगा, प्लस आप कॉपी में लिख लेंगे, तो बहुत ईजी है। अगला क्वेश्चन होगा to prepare a temporary slide by given plant material. खासकर जो टीचर्स लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो लोग ध्यान से इसको सुने, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ईयर का जो सेमेस्टर हो गया है, इस वजह से थोड़ी सी मुश्किलें आ रही हैं, इसलिए थोड़ा ध्यान दें। ठीक है, चलिए, तो to prepare a temporary slide by given plant material, कोई भी जो आपको प्लांट मटेरियल दिया जाएगा ए, अब उसमें ए हमने यहाँ पर दर्शा दिया है कि ए में होगा क्या, फंजाई। ठीक, अब आपने जितने भी फंजाई आपने स्टडी किया है, पढ़ा है, प्रैक्टिकल किया है, उनमें से कोई भी एक फंजाई दिया जा सकता है जिस पर आपको क्या करना है, स्लाइड तैयार करना है। अगर आप प्रैक्टिकल कर देते हैं, प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं, तो आपको इसको प्रैक्टिकल कॉपी में लिखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। है आसान कि नहीं? और अगर ऐसा आप नहीं करते हैं तो आपको लिखना पड़ेगा कॉपी में। अगला क्वेश्चन है to prepare a temporary slide of given plant material. B, B में क्या होगा, Algae. Algae, Algae भी आपके सिलेबस में है, उससे भी बहुत सारे Algae आपने पढ़े होंगे, वालबास, ओडोगोलियम, हाइड्रोडिक्टियान, ठीक है, क्लोरेला, कारा, तमाम प्रकार के Algae आपने पढ़े होंगे। कोई भी एक Algae आपको दिया जा सकता है, लेकिन उसमें मेंशन नहीं होगा नाम, आपको पहचानना है प्रैक्टिकल करके, पहचान करके तब उसके बारे में डिस्क्राइब करना है। तो ये इतना आसान भी नहीं है प्रैक्टिकल, आसान बिल्कुल भी नहीं है, समझ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच, to perform the late blight of potato. एक प्लांट पैथोलॉजी से एक क्वेश्चन आपको दिया जाएगा, ठीक है, प्लांट पैथोलॉजी से। और ये क्वेश्चन भी, यानी कि इसमें लगभग सभी क्वेश्चन जो हैं दस दस नंबर के हैं, आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। अगला question, to perform the isolation of nitrogen fixing bacteria from good, from root nodule. Root nodule यहाँ पर हो जाएगा, गुड नहीं होगा, यहाँ कट, कट कर दीजिएगा, रूट लिख लीजिएगा, रूट नोड्यूल। रूट नोड्यूल से लेग्यूम प्लांट में पाया जाता है नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया, तो उसे कैसे आइसोलेट किया जाता है उसकी प्रोसेस आपको डिस्क्राइब करनी है प्रैक्टिकल कॉपी में, दैट्स इट। अगला क्वेश्चन, यानी हर एक यूनिट से यहाँ पर क्वेश्चन रखा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा।
प्रैक्टिकल वाला जो सिलेबस हमने अपलोड किया है उसे आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या यहाँ पर क्वेश्चन बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, जब तक आप वो नहीं देखते हैं आपको समझ में नहीं आएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, to perform the wine production, wine production भी आपके सिलेबस में दिया गया है। ठीक है, तो वाइन प्रोडक्शन आपको कैसे किया जाता है उसका वीडियो भी हमने अपलोड कर दिया है। वाइन कैसे प्रोड्यूस किया जाता है तो आप उसको भी देख सकते हैं। सेम वही डिस्क्राइब आपको करना होगा। To perform the process of mushroom cultivation for protein, protein के लिए मशरूम कैसे कल्टीवेट किया जाता है, प्रोटीन बहुत भारी मात्रा में इसमें पाई जाती है, इसलिए प्रोटीन कैसे कल्टीवेट, प्रोटीन के लिए मशरूम कैसे कल्टीवेट किया जाता है उसकी प्रोसेस डिटेल में आपको लिखनी होगी। समझ रहे हैं क्वेश्चन नंबर आठ में। और क्वेश्चन नंबर नाइन में होगा, ये आठ यूनिट से आठ क्वेश्चन हमने यहाँ पर रख दिए हैं, हर एक यूनिट से क्वेश्चन होगा, इतना आप ध्यान दीजिएगा। ठीक है, और इस तरीके से अस्सी नंबर आपके कंप्लीट हो जाएंगे, अस्सी नंबर। और उसके बाद स्पॉटिंग के एक से पाँच मटेरियल स्पॉट रखे जाएंगे जो कि दस नंबर का ये भी होगा, हर एक स्पॉट दो नंबर का होगा। और इस तरीके से नब्बे नंबर आपका कंप्लीट हो जाएगा। देन उसके बाद पाँच नंबर में model chart, class record, file वगैरह जो आप बनाए होंगे वो हो जाएगा, और पाँच नंबर का वाइवा वाइस हो जाएगा। इस तरीके से हंड्रेड नंबर का आपका प्रैक्टिकल गाइस कंप्लीट हो जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हम यहाँ पे आपको बता रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। बस इसी बेसिस पे आपको अपने practical examination की तैयारी करनी होगी। अगला वीडियो जो होगा बीएससी सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के practical exam के जो क्वेश्चन होते हैं किस तरीके से पूछे जाते हैं, कितने क्वेश्चन रखे जाते हैं, वो सारे क्वेश्चन के बारे में भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। जल्द ही वीडियो उसका भी अपलोड कर देंगे, तो सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर वाले भी तैयार रहें। प्रैक्टिकल सबका इसी महीने के लास्ट तक, जहाँ तक मुझे लगता है पूरा इतनी उम्मीद है कि इस महीने के आखिरी तक हर महाविद्यालय में बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर के तो और भी पहले हो सकते हैं, लेकिन फाइनल और थर्ड ईयर के भी, फाइनल और सेकेंड ईयर के भी एग्जाम्स, practical exam हो सकते हैं इस महीने के लास्ट तक। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा और उसी बेसिस पे बिल्कुल तैयारी करते रहिए। बहुत आराम करने की भी ज़रूरत नहीं है, आराम हराम है, आपने सुना होगा। तो गाइस यही पे वीडियो समाप्त करते हैं, धन्यवाद।